Hello everyone, welcome to the channel. So आज के इस वीडियो में हम रिसेंटली जितने भी अवार्ड्स या ऑनर्स दिए गए हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। तो टाइम वेस्ट किए बिना शुरू करते हैं। और सबसे पहले कुछ लेटेस्ट अवार्ड्स और ऑनर्स जो 2022 में दिए गए हैं उनको एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहला नाम हमारे सामने जो है वो है देवेंद्र झाझरिया, जो कि पहले पैरा एथलीट बन चुके हैं to receive the Padma Bhushan award. ठीक है, इन्हें पद्म भूषण Award दिया गया है 2022 का और ये ऐसे पहले पैरा एथलीट हैं। बहुत सारी उपलब्धियां हैं इनकी जिनको देखते हुए इन्हें Award दिया गया है, जैसे कि एथेंस में जो 2004 में पैरालंपिक हुए थे उनमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। 2016 के रियो गेम्स में भी गोल्ड मेडल जीत चुके हैं और साथ ही 2020 का टोक्यो ओलंपिक जो हुआ था उसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट नाम पर जो कि हैं मैथमेटिशियन डेनिस पेर्नल सुलिवन। ये अमेरिकन मैथमेटिशियन हैं और इन्हें दिया गया है Abel prize for the year 2022। Abel पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? तो क्योंकि ये मैथमेटिशियन है तो ऑफ कोर्स गणितज्ञ, गणितज्ञों को दिया जाता है, गणित के फील्ड में, मैथ्स की फील्ड में ये दिया जाता है। और किसके द्वारा? तो Norwegian Academy of Science and Letters के द्वारा ये Award दिया जाता है। मैथमेटिक्स फील्ड का सबसे बड़ा Award है एबेल पुरस्कार, इसीलिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 2022 में दिया गया है डेनिस पेर्नल सुलिवन को। उसके बाद नेक्स्ट Award है governor of the year award at the central banking awards 2022। ये किसे दिया गया है? तो सेंट्रल बैंक ऑफ चिले है, उनके गवर्नर जो है मारियो मार्केल, उन्हें ये Award प्रदान किया गया है governor of the year award 2022 का। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो Award दिया गया है वो है प्रित्जर पुरस्कार 2022 का। किस फील्ड में दिया जा, दिया जाता है? तो आर्किटेक्चर के फील्ड में दिया जाता है। एक और Award है पुलित्जर पुरस्कार, वो अलग है, वो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर हम बात करें प्रित्जर पुरस्कार की। प्रित्जर पुरस्कार जो है ये आर्किटेक्चर के फील्ड में हाईएस्ट ऑनर है और 2022 के लिए दिया गया है फ्रांसिस कैरे को। अगले Award की बात करते हैं तो ये मालदीव्स स्पोर्ट्स Award 2022 में स्पोर्ट आइकन Award ये किसे दिया गया है? तो इंडियन क्रिकेटर हैं जो former Indian cricketer Suresh Raina, उनको दिया गया है स्पोर्ट्स आइकन Award. अगला जो Award है, अगला जो एक ऑनर है वो है मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब। ये मिला है कैरोलिना, कैरोलिना बिलावस्का को, जो कि पोलैंड से बिलोंग करती हैं और इन्हें जो ये क्राउन किया गया है, she was crowned by 2019 Miss World, that was Toni Ann Singh of Jamaica. तो मिस वर्ल्ड किसे मिला है? कैरोलिना बिलावस्का को। मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था भारत की हरनाज संधू ने। और मिस वर्ल्ड 2021 में भारत की ओर से किसने रिप्रेजेंट किया था भारत को? तो वो थी मानसा वाराणसी।
ठीक है, आगे चलते हैं। अब, अब नेक्स्ट Award देखें तो ये है इकतीसवां G D Birla award for scientific research. तो ये जो Award है जी डी बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। जी डी बिरला Award इकतीसवें नंबर का था। किस लिए दिया जाता है? साइंटिफिक रिसर्च के लिए, और अभी दिया गया है नारायण प्रधान को। देखिए, जी डी बिरला Award के अलावा दो और ऐसे Award हैं जो जी डी बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिए जाते हैं। वो दो हैं सरस्वती सम्मान और व्यास सम्मान। तो इस बार का जो सरस्वती सम्मान है वो दिया गया है शरण कुमार लिम्बाले को और व्यास सम्मान दिया गया है शरद पगारे को। और वहीं तीसरा जो Award है जी डी बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है जी डी बिरला Award, ये दिया गया है नारायण प्रधान को। ओके, नेक्स्ट Award है international women of courage award for 2022। ये दिया गया है इस बार बांग्लादेशी एनवायरमेंटल लॉयर जिनका नाम है रिजवाना हसन। नेक्स्ट Award पर आते हैं तो ये है बॉल्समैन मेडल। ये एक फिजिसिस्ट प्रोफेसर को दिया जा दिया गया है जिनका नाम है दीपक धर, और ये पहले इंडियन हैं जिन्हें बोल्ट्ज़मैन मेडल दिया गया है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पर, तो 2022 का Laureus world breakthrough of the year award ये दिया गया है नीरज चोपड़ा को। I am sorry, दिया नहीं गया है, नॉमिनेट किए गए हैं Neeraj Chopra for this award. आगे चलते हैं तो इंडिया का most trusted public sector company award ये दिया गया है कोल इंडिया लिमिटेड को, जो कि एक महारत्न कंपनी है ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और बीते कुछ दिनों कोल इंडिया लिमिटेड ऐसी कंपनी रही है जिसने कोल की कमी को पूरा करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, और उसी को देखते हुए इंडिया का most trusted public sector company award दिया गया है कोल इंडिया लिमिटेड को। अगला Award है business standard banker of the year for 2020 and 21। ये Award दिया गया है संदीप बख्शी को। संदीप बख्शी ये आईसीआईसीआई बैंक के एमडी और सीईओ हैं और इन्हें दिया गया है business standard banker of the year award. अगले Award की बात करते हैं तो ये eighteenth late Madhavrao Limaye award ये दिया गया है नितिन गडकरी को, जो कि union minister of road transport and highways हैं। किस कैटेगरी में इन्हें Award दिया गया है? तो कार्यक्रम खास दर, जिसका मतलब है एफिशिएंट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। तो 2020-21 का eighteenth late Madhavrao Limaye award Nitin Gadkari ji को दिया गया है। आगे अब देख लेते हैं एक बार सेवेंटी फिफ्थ बाफ्टा Award 2022 के बारे में। वैसे तो इस टॉपिक पर हमने बात कर ली थी एक सेपरेट वीडियो में, पर यहाँ पर रिवीजन कर लेते हैं। तो बाफ्टा Award 2022, इसमें बेस्ट फिल्म का Award दिया गया था the power of the dog को। बेस्ट डायरेक्टर, इसी फिल्म की जो डायरेक्टर हैं जेन कैंपियन, इन्हें दिया गया था बेस्ट डायरेक्टर का award. Best actress in leading role का Award दिया गया था जोआना स्कैनलन को for after love. Best actor in leading role ये दिया गया था will Smith को for King Richard. Outstanding British film का Award दिया गया था बेलफास्ट को। वहीं best film not in the English language ये दिया गया था ड्राइव my car, जो कि जापान की है।
और कुछ और चीज़ें देखिए तो British Academy Film Awards also known as the BAFTA award, कहाँ ये Award दिए गए थे? Royal Albert Hall in London. और किसके द्वारा ये प्रेजेंट किए जाते हैं? British Academy of Film and Television Arts, जिसका शॉर्ट नेम है बाफ्टा। आगे अब देख लेते हैं Dada Saheb Phalke International Film Festival Award 2022। इसकी भी हमने बात की थी, पर रिवाइज कर लेते हैं। Film of the year award ये दिया गया था पुष्पा the rise को। बेस्ट फिल्म Award दिया गया था शेर शाह को। बेस्ट एक्टर का Award रणवीर सिंह को for the film 83। Best actress का Award कृति सेनन को for the film Mimi. Critics best actor award ये मिला था सिद्धार्थ मल्होत्रा को। वहीं क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला था कियारा आडवाणी को। बेस्ट वेब सीरीज़ का Award मिला था कैंडी को। उसके बाद best actor in web series award ये मनोज बाजपेयी को for the Family Man 2 और best actress in the web series award ये मिला था रवीना टंडन को फॉर the Aranyak. अब नेक्स्ट बात करते हैं स्पोर्ट्स स्टार एसेज Award 2022। तो स्पोर्ट्स स्टार एसेज Award 2022 में sports star of the year male का Award दिया गया था नीरज चोपड़ा को, जो कि टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं। इसके बाद sports star of the year female award दिया गया था वेट लिफ्टर मीराबाई चानू को, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स में सिल्वर मेडल जीता था। अवनी लेखारा जो कि पैरा एथलीट हैं, इन्हें para athlete of the year female का Award दिया गया। इसके अलावा इन्हें स्पोर्ट्स कैटेगरी में 2022 का पद्मश्री भी प्रदान किया गया है अवनी लेखारा को, और ये एक पैराशूटर हैं बेसिकली, जिन्होंने अभी रिसेंटली पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। और इसके साथ ही इनकी ख्याति एक और है कि she is the first Indian women to win 2 Paralympic medals in the same game. 10 metre में इन्होंने गोल्ड जीता था और 50 मीटर में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो एक ही गेम में दो-दो मेडल इन्होंने अपने नाम किए हैं। As well as the first Indian women to earn Paralympic gold. ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, याद रखिएगा। आगे अभी देखते हैं नारी शक्ति Award 2022 के जो दिए गए थे। तो 8 मार्च को होता है इंटरनेशनल वुमेंस डे और उसी दिन दिए गए थे राष्ट्रपति भवन में नारी शक्ति पुरस्कार फॉर the years 2020 and 2021। किसके द्वारा दिए गए? President of India that is Ramnath Kovind. कुल कितनी महिलाओं को दिए गए हैं? तो ओवरऑल 29 वुमेन को दिए गए हैं। और थीम क्या थी इंटरनेशनल वुमेंस डे 2022 की? तो ये थीम थी gender equality today for a sustainable tomorrow. Alright, तो ये बात हो गई सभी Awards की। अब आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस पर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, कितनी हस्तियों को पद्म पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 128। 128 लोगों को पद्म पुरस्कार 2022 का दिया गया था। इनमें से पद्म विभूषण 4 लोगों को दिया गया है, पद्म भूषण 17 लोगों को दिया गया है और पद्मश्री 107 लोगों को।
और इन 128 नामों में जनरल बिपिन रावत का नाम भी शामिल है, जिन्हें पद्म विभूषण दिया गया है, जो कि सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन Award है। तो पॉज करके सभी इंपॉर्टेंट नामों को आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किस देश के डेरिल मिशेल को ICC spirit of cricket award 2021 से सम्मानित किया गया है? तो डेरिल मिशेल ये बिलोंग करते हैं न्यूजीलैंड से और इन्हें दिया गया ICC spirit of cricket award 2021। इसके अलावा ICC women's cricketer of the year Smriti Mandhana को दिया गया है और इम्पॉर्टेंट है ये। और ICC men's cricketer of the year Shahid Afridi, जो कि पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं, इन्हें दिया गया है। बाकी नाम भी आप पॉज करके देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है Vinod Sharma, option number A correct होगा। विनोद शर्मा को इंडिविजुअल कैटेगरी में दिया गया है। वहीं इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी देखें तो गुज-, गुजरात आपदा प्रबंधन इंस्टीट्यूट, इसे इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे मिसेज इंडिया गैलेक्सी 2021 का ताज पहनाया गया? तो ये है डॉक्टर निकिता सोकल और रनर अप रही थी ऑप्शन नंबर सी में जो है राजश्री चक्रवर्ती और वहीं विनर थी डॉक्टर निकिता सोकल। अब यहाँ पर आप रिवाइज कर सकते हैं सेवनटीन्थ, सेवेंटियथ सत्तरवां मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता था? तो हरनाज संधू ने जीता था, जो कि पंजाब से बिलोंग करती हैं। ये कहाँ हुआ था? तो इसराइल में हुआ था। और भारत ने दो और मिस यूनिवर्स के खिताब जीते हैं। इनके अलावा सुष्मिता सेन ने जीता था उन्नीस सौ चौरानवे में और लारा दत्ता ने 2000 में। इसके अलावा मिस ट्रांस ग्लोबल 2021 का Award ये जीता है श्रुति सितारा ने, जो कि केरला से हैं। सिक्सटी नाइन्थ मिस यूनिवर्स 2020 इसका खिताब जीता था एंड्रिया मेजा ने, जो कि मैक्सिको से बिलोंग करती हैं। मिस इंडिया यूएसए 2021 का खिताब जीता था वैदेही डोंगरे ने। फेमिना मिस इंडिया 2020 ये खिताब जीता था मानसा वाराणसी ने, जिन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया था मिस वर्ल्ड 2021 में। और इसके अलावा मिस अर्थ इंडिया 2021 ये खिताब जीता है रश्मि माधुरी ने, जो कि बैंगलोर से बिलोंग करती हैं। और इसके अलावा मिसेज वर्ल्ड 2022 ये खिताब जीता है 73 इयर्स ओल्ड शेलिन फोर्ड ने, जो कि यूएसए से हैं। अगला क्वेश्चन है, कितने बच्चों ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 जीता? तो ये कुल 29 बच्चों ने जीता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। और पहली बार ये Award कब दिए गए थे? 1996 में दिए गए थे। इसमें कितना कैश प्राइस दिया जाता है? तो 1 लाख रुपए। 1996 में पहला और 2022 में 29 बच्चों को दिया गया है। ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है कुजंगल ने, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेताजी अनुसंधान ब्यूरो द्वारा नेताजी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो नेताजी पुरस्कार ये दिया गया है शिंजो आबे को, जो कि जापान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं।
जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार 2021 के लिए कितने व्यक्तियों का चयन किया गया? तो पहली बात तो ये ऐसे लोगों को दिया जाता है जिन्होंने किसी की आ, किसी का जीवन बचाया हो, हु सेव्स समवन्स लाइफ। तो ये दिया गया है इक्यावन लोगों को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। और ये भी तीन कैटेगरीज में दिया जाता है, सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, उत्तम जीवन रक्षा पदक और जीवन रक्षा पदक। तो कुल टोटल 51 लोगों को ये दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एथलीट को परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया? तो नीरज चोपड़ा को किया गया है। टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। इन्हें 2018 में अर्जुन अवार्ड भी दिया गया था और अभी रिसेंटली विशिष्ट सेवा मेडल दिया गया है। इसके अलावा पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया 2022 का। असम वैभव पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इससे सम्मानित किया जाएगा रतन टाटा को। असम वैभव ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है असम का। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ मोशन पिक्चर ड्रामा श्रेणी में किस फिल्म ने गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 जीता? तो ये फिल्म है the power of a dog, option number B इसका करेक्ट है। निम्न में से किसे कनाडा का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ कनाडा प्राप्त हुआ है? तो ये जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं तीनों ही करेक्ट हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा। डॉक्टर वैकुंठम अय्यर लक्ष्मण, नवजीत बॉब सिंह ढिल्लों और प्रदीप मर्चेंट, ये तीनों को ही कनाडा का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो कि है ऑर्डर ऑफ कनाडा ये प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, PETA India 2021 person of the year के रूप में किसे नामित किया गया? तो इसके लिए नामित किया गया है आलिया भट्ट को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। और इसके अलावा अक्षय कुमार और भूमि पेडनेकर, इन्हें मोस्ट ब्यूटीफुल वेजिटेरियंस का अवार्ड दिया गया है। किसे वर्ष 2021 के विश्व सीईओ विजेता से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है Kishore Kumar Yedam. Option number C इसका करेक्ट हो जाएगा। तृतीय राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में किस राज्य को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये दिया गया है उत्तर प्रदेश को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। किसके द्वारा दिया जाता है? तो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा ये दिया जाता है। हाल ही में किस देश को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया डेनमार्क को। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। और मदर टेरेसा को नोबेल प्राइज़ कब दिया गया था? तो नोबेल पीस प्राइज़ ये दिया गया था इन्हें 1979 को। और वो पहली इंडियन फीमेल थी थी टू विन नोबेल प्राइज़। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार 2020 किसे सम्मानित किया गया है? तो यह है Satish Adiga. Option number C इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इससे सम्मानित किया गया है हर्षाली मल्होत्रा को, जिन्होंने बजरंगी भाईजान मूवी में मुन्नी का मुन्नी की भूमिका निभाई थी। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कार पुरुष खिलाड़ी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है रॉबर्ट लेवांडोव्स्की, पोलैंड से बिलोंग करते हैं ये। अगला क्वेश्चन है, उत्पत्ति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? जेनेसिस प्राइज 2022। तो इनका नाम है एल्बर्ट बौरला, जो कि फाइज़र कंपनी के सीईओ और चेयरमैन हैं।
तो ये थी हमारी video about awards and honours. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much watching it. जय हिंद।